दोस्तो तीसरे टेस्ट मैच में स्रिसब पंत ने एक सर्मनाक रिकार्ड अपने नाम दर्ज कर लिया है ऐसे में चौथे टेस्ट मैच में खेलेंगे या नहीं भारतिय प्लेंग लेंगे वन के हिस्से होंगे या नहीं टीम से बाहर होंगे इस बात को लेकर विराट कोहिली ने बहुत बड़ा बयान दिया है दोस्तों इंगलाइन के साथ टेस्ट सिरीस से पहले पूर्व बहुत सारे दिगज किरकेटर रिसब पंथ पर दाव लगा रहे थे कि इस किरकेटर के उपर यह टेस्ट मैच निर्भड होगा यह अहम खिलारी है ऐसे में बहुत बड़ी बात हो रही थी रिसब पंथ को लेकर क्योंकि रिसब पंथ ने अस्ट्रेलिया के खिलाप बहुत जबरदस्ट प्रफॉमेंस किया था और तीम इंडिया को जीत भी दिलाए थी अगर वहीं बात करें दोस्तों तो रिसब पंथ ने बहुत सर्मनाक रिकॉर्ड अपनी नाम धर्ज कर लिया है दोस्तों रिसब पंथ एक बहुती बहतरीन प्लियर है उन्होंने अस्टेलिया के खिलाप बहुती जबरदस्ट बल्यवाजी की थी और टीम इंडिया को जीत दिलाया था मुई अगर बात करें दोस्तों इंगलाइन के खिलाप बांकी बल्यवाज के तरह रिसब पंथ पुरी तरह से फ्लॉप है और कोई भी बरी पारी खेलने में नाकाम है मुई दोस्तों अगर इनकी रिकॉर्ड की बात करें तो दोनों पारी में भी दाहें नहीं चूपाए हैं दस रन नहीं बना पाए हैं दोनों पारी मिला के उनकी बल्यवाजी पुरी तरह से फ्लॉप रही है अगर पहली पारी की बात करें तो दो रन बनाए हैं वहीं दूसरी पारी में एक रन बनाके पवेलियन चलेवते बनें सर्मनाक रिकॉर्ड अपने नाम दर्ज कर ली है वोई अगर बात करें विराट कोहली तो विराट कोहली ने प्रेंस कॉन्फरेंस में रिसाप पंत की पूरी तरह से सपोर्ट करते हुए उन्होंने कहा पांच टेस्ट मैच के लिए सब पंथ ही विकेट कीपर होंगे उनको विकेट कीपरिंग की पूरी जिम्मेदारी है और पांचो टेस्ट मैच में विकेट कीपरिंग करेंगे और बल्लेबाजी भी करेंगे दोस्तो इसी तरह के किरकेट नियूज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें